यू आर मोंस्ट विल्कम तो दे सेंटर ओफ इंग्लिश एडुकेशन फ्रोम कोकॉन टू सिल्क कोकॉन से रेसम तक दा ब्रीडिंग एंड मैनेजमेंट ओफ सिल्क मॉथ फोर दा प्रोडेक्शन ओफ सिल्क इन्वर्ब्स दा फॉलॉइंग स्टेप्स रेसम के उत्पादन के लिए रेसम कीट के प्रजनन और प्रबंदन में निमलेखित चरण शामिल हैं फर्स्ट दा एक्स ओफ सिल्क मॉथ आर स्टोर्ड ओन स्ट्रिप्स ओफ क्लॉथ और पेपर एंड आर सोल्ड टू सिल्क वोर्म फॉर्मस रेसम कीट के अंडों को कपड़े या कागच की पट् रेसम कीट के अंडों को कपड़े या कागच की पट्टियों पर रखा जाता है और रेसम कीट किसानों को पेंचा जाता है The eggs are reared in hygienic conditions at suitable temperature and humidity till the larvae come out लार्वा के बाहर आने तक अंडों को उपयुक्त तापमान और आध्रता पर श्रक्ष परिस्टियों में पाला जाता है The silk moth larvae are then fed on mulberry leaves under controlled conditions रेसम कीट के लार्वा को नियंत्रित परिस्टियों में सहतूत के पत्तों पर खिलाया जाता है Fully grown cocoons are sorted out according to their color, size, shape and texture पूर्विक्सित कोयों को उनकी रंग, आकार और बनावट के अनुशार छाट लिया जाता है The sorted cocoons are immersed in boiled water or exposed to steam छाटे गए cocoonों को उबले हुए पानी में डुबोया जाता है या भाप के संपर्क में लाया जाता है This kills the pupae inside the cocoons यह cocoon के अंदर के pupae को मार देता है The cocoons are then put through a series of hot and cold immersions फिर cocoon को कर्म और ठंडे विसर्जन की एक स्रंकला के माध्यम से रखा जाता है This makes the seration soft यह seration एक चिपचिपप अधार्थ है The seration को नरम बनाता है The seration यह समके रप्सस पार्वपप नर्जर्दगर्ण उह हÌ गक, नर्याता है झाल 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 झाल